Dollars and sense by Dan Ariely and Jeff Krisler. आज के वक्त में हम इंसानी स्वभाव के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। हम जानते हैं कि एक दिए गए हालात में एक व्यक्ति किस तरह से बर्ताव करेगा। अगर कंपनियों को अपने ग्राहकों से कुछ काम करवाना होता है तो वे उस तरह का माहौल बना देती हैं और हम उसके हिसाब से अपना काम करने लगते हैं। इस तरह से हम हर दिन अपने बहुत से पैसे खर्च कर देते हैं, जिससे हमें लंबे समय में नुकसान हो रहा है। ये किताब हमें बताती है कि किस तरह से कंपनियाँ हमारी इस मानसिकता का इस्तेमाल करती हैं। ये किताब हमें उस मानसिकता के बारे में बताती है जो हमें अक्सर गलत फैसले लेने पर मजबूर कर देती है। साथ ही ये किताब हमें बताती है कि किस तरह से हम इस पर काबू पा सकते हैं। इसे पढ़कर आप सीखेंगे किस तरह से हम हर रोज के फैसले लेने में शॉर्टकट का इस्तेमाल करते हैं। एक ही बात को अलग-अलग तरह से बोलने से किस तरह से हमारे फैसले बदल सकते हैं। कैसे आप अपनी इस मानसिकता पर काबू पा सकते हैं। पहला सबक, हम अपने पैसों को ज़रूरी जगह पर खर्च नहीं करते क्योंकि हम दूसरे ऑप्शन पर ध्यान नहीं देते। इस किताब के लेखक एरिली ने एक बार कुछ लोगों से सवाल किया कि वे एक नई गाड़ी खरीदने के लिए अपने कौन से दूसरे खर्चों के साथ समझौता कर सकते हैं। बहुत से लोगों ने कहा कि वे एक गाड़ी नहीं खरीदेंगे। वे लोग अपने हर रोज के खर्चों के साथ समझौता नहीं करना चाहते। बहुत कम लोग थे जिन्होंने कहा कि वे इसके लिए होटल में खाना खाना या फिर छुट्टियों पर जाना छोड़ देंगे। पैसों को लेकर लोगों के बहुत अलग विचार हैं, लेकिन ये सब मानते हैं कि हर दिन की जिंदगी में पैसा ज़रूरी है। लेकिन फिर भी हम अपने बेकार के खर्चों को कम करने के बारे में नहीं सोचते। हमें जब कुछ खरीदना होता है तो हम ये नहीं सोचते कि हम उस पैसे को किसी दूसरी चीज़ पर खर्च कर सकते हैं। इकोनॉमिक्स में इसे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कहा जाता है। इसका मतलब होता है बेकार की चीज़ों पर पैसा खर्च करके हम जब ज़रूरी चीज़ों पर पैसा खर्च नहीं करते तो उससे हमें कितना नुकसान होता है। इस तरह से जब हम पैसे खर्च करते वक्त दूसरे ऑप्शन के बारे में नहीं सोचते तो हम बहुत बड़ी गलती कर रहे होते हैं। इसके पीछे दूसरी वजह यह है कि हमें सोचना पसंद नहीं है, इसीलिए हम बाहरी चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देकर एक चीज़ की कीमत को पहचानते हैं। हम अपने हर खर्च पर रुककर ये नहीं सोचते कि हम पैसे को किस बेहतर काम में लगा सकते हैं। हम बस एड्स को देखने के बाद सामान खरीदने का फैसला कर लेते हैं। कंपनियां हमारी मानसिकता का इस्तेमाल करती हैं और अपने एड्स में हमेशा कहती रहती हैं कि उनका ऑफर सीमित समय के लिए है। इससे हमें डर लगता है कि कहीं हमारे हाथ से कुछ छूट ना जाए और हम अपने पैसे खर्च कर देते हैं। दूसरा सबक, हम फैसले लेने के लिए अक्सर शॉर्टकट्स का इस्तेमाल करते हैं। एक चीज़ की असल कीमत क्या है ये हम पता नहीं लगा सकते। अगर आपको एक कपड़ा खरीदना है तो उसकी असल कीमत का मतलब उसमें लगने वाले सामान की कीमत, उसे बनाने में हुए खर्चे और उसे दुकान तक शिप करने के खर्चे। लेकिन हम में से ज़्यादातर लोगों के पास इतनी जानकारी निकालने का समय नहीं होता, इसलिए हम कुछ शॉर्टकट्स का इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए हम एक चीज़ की तुलना दूसरे से करते हैं। हम ये देखते हैं कि इसकी क्वालिटी का सामान दूसरी जगहों पर कितने दाम में मिल रहा है।
और इस तरह से हम बेहतर फैसले लेते हैं। लेकिन क्या हो अगर इसमें भी कंपनियाँ हमें धोखा दे दें? एग्ज़ाम्पल के लिए जेसी पेनी नाम की एक चेन स्टोर को ले लीजिए। 2012 तक वो अपने स्टोर के सामान का दाम बढ़ा देते थे और फिर उसे काट कर उस पर डिस्काउंट लिख देते थे और उसे फिर रिटेल प्राइस पर ले आते थे। इस तरह से वहाँ पर सामान खरीदने वालों को लगता था कि वहाँ के जूते की कीमत 1200 है, लेकिन डिस्काउंट के चलते उन्हें वो आज सिर्फ़ एक हज़ार में मिल रहे हैं। इस तरह से वे वहाँ पर खूब शॉपिंग किया करते थे। लेकिन इसके बाद रॉन जॉनसन वहाँ के सीईओ बन गए। उन्हें अपने ग्राहकों से इस तरह से झूठ बोलना अच्छा नहीं लगा। उन्होंने ये सारे काम बंद कर दिए, लेकिन इससे ग्राहकों को लगने लगा कि उन्हें अब डिस्काउंट नहीं मिल रहा है, जिससे उन्होंने वहाँ से सामान खरीदना बंद कर दिया। उस साल उन्हें नौ मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ। सामान खरीदने के लिए हम डिस्काउंट का सहारा लेते हैं, लेकिन फिर भी हम ये नहीं पता कर पाते कि उस समय उस सामान की असली कीमत क्या है। अगर कुछ डिस्काउंट मिल रहा है तो हमें लगता है कि वो सस्ता है। इस तरह से हम अपनी ज़िंदगी के दूसरे हिस्सों में भी शॉर्टकट का इस्तेमाल करते हैं। एक एक्सपेरिमेंट में कुछ लोगों के सामने एक टेबल पर एक सूप का कटोरा रखा गया। उस कटोरे के नीचे सूप फिर से भरा जा सकता था, लेकिन उसे खाने वालों को इसका पता नहीं था। जब लोग उस सूप को खाने लगे तो कुछ लोग बस खाते ही गए। वे खा रहे थे, लेकिन कटोरे का सूप खत्म नहीं हो रहा था, क्योंकि उसे नीचे से फिर से भर दिया जा रहा था। उन्हें तब तक भूख लग रही थी जब तक कटोरा खाली नहीं हुआ। इस तरह से हम कटोरे के खाली हो जाने को अपनी भूख के शांत हो जाने से देखते हैं। तीसरा सबक, भावनाएँ हमारे पैसों की आदतों पर काफ़ी हद तक असर डालती हैं। जरा इन दो हालात पर गौर कीजिए। एक हालात में आप सौ रुपये का एक टिकट खरीदने के लिए जाते हैं, लेकिन बाद में आपका वो टिकट खो जाता है। क्या आप फिर से वो टिकट खरीदने के लिए जाएँगे? दूसरे हालात में आप टिकट लेने के लिए जा रहे थे, लेकिन रास्ते में आपका सौ रुपया खो जाता है। अब आप क्या सौ रुपये और निकाल कर टिकट लेने जाएँगे? इन दोनों ही हालात में आपको नुकसान बराबर का हुआ है, लेकिन हम लॉजिक की बात करें तो दोनों में कोई अंतर नहीं है और आपका जवाब दोनों ही हालात में एक ही होना चाहिए था। लेकिन फिर भी बहुत से लोग कहते हैं कि टिकट के खो जाने पर वे फिर से दूसरा टिकट नहीं लेने जाएँगे, लेकिन अगर पैसा खो जाए तो वे और पैसा निकाल कर टिकट लेने जाएँगे। ऐसे हालात में हम अपनी मेंटल अकाउंटिंग का सहारा लेते हैं, जो कि कभी-कभी हमें गलत फैसले लेने पर मजबूर कर सकता है। यहाँ पर हम दोनों हालात में अलग फैसला ले रहे हैं, जबकि दोनों में नुकसान एक जैसा हो रहा है। हम ये काम हर रोज करते हैं। अगर हमें कुछ खरीदना होता है तो हम सारे ऑप्शन के बारे में नहीं सोचते। हम ये नहीं देखते कि वो सामान हमें किस तरह से सस्ता मिल सकता है। हम बस अपने मेंटल अकाउंटिंग का सहारा लेते हैं और जिस तरह से आज तक काम करते आए हैं वैसे ही फिर से काम कर देते हैं। इसके अलावा दूसरी तरह की अकाउंटिंग भी होती है जिसे इमोशनल अकाउंटिंग कहा जाता है। ये भी हमारे लिए नुकसानदायक हो सकती है। कभी-कभी हम अलग-अलग जगह में मिले हुए पैसों को अलग-अलग नज़र से देखते हैं। शादी में एक महिला को अपने घर से जो पैसे मिलते हैं वो उसे सारी उम्र बचा कर रखती है, क्योंकि वो उसके घर वालों की याद दिलाता है। लेकिन वही पैसा अगर उसे किसी ऐसे व्यक्ति ने दिया हो जिसे वो पसंद नहीं करती तो वो उसे जल्दी से जल्दी खर्च करके उससे छुटकारा पाने के बारे में सोचती है। इसीलिए ये ज़रूरी है कि आप पैसों से अपनी भावनाओं को मत जोड़िए, उनका इस्तेमाल हमेशा सोच समझ कर कीजिए। चौथा सबक, शब्दों के और रिवाजों के इस्तेमाल से हम एक चीज़ की अहमियत को बदल सकते हैं। फिर से इन दो लाइनों पर ध्यान दीजिए। एक आपदा में पुलिस कर्मचारी बिल्डिंग में फंसे 33 परसेंट लोगों को नहीं बचा सके। एक आपदा में पुलिस कर्मचारियों ने बिल्डिंग में फंसे छियासठ प्रतिशत लोगों को बचा लिया। इन दोनों लाइनों में दूसरी लाइन को पढ़ने पर आपको लगा होगा कि पुलिस ज़्यादा काबिल है, लेकिन असल में ये दोनों लाइनें एक ही बात बोल रही थी। दूसरे एग्ज़ाम्पल में फिर से इन दोनों लाइनों पर ध्यान दीजिए। अगर आपकी सैलरी 20 परसेंट कम कर दी जाए तो आपको कैसा लगेगा? अगर आपको सिर्फ़ अपनी सैलरी का 80 परसेंट भाग खर्च करके अपना महीना बिताने के लिए कहा जाए तो आपको कैसा लगेगा? 1988 में जर्नल ऑफ़ कंज्यूमर रिसर्च की एक स्टडी में पाया गया कि ज़्यादातर लोगों का जवाब था कि वे दूसरे ऑप्शन के हिसाब से जीना पसंद करेंगे, लेकिन असल में इन दोनों ही हालात में कुछ अंतर नहीं था। ये दो लाइनें एक ही बात को अलग अलग तरह से बोल रही हैं। इस तरह से अगर हम शब्दों का इस्तेमाल कुछ अलग तरह से करें तो हमारा दिमाग उसे कुछ अलग तरह से देखने लगता है। रेस्टोरेंट में और होटल में इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल खाने की क्वालिटी को दिखाने के लिए किया जाता है। वे लोग कुछ इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करते हैं कि उनके ग्राहकों को लगे कि वे बहुत अच्छी क्वालिटी का खाना है और उसके लिए ज़्यादा पैसे दें। एग्ज़ाम्पल के लिए, जब कंपनियाँ अपने ग्राहकों को किसी प्रोडक्ट से संबंधित ईमेल भेजती हैं तो वो कुछ इस तरह से लिखती हैं, हमारी सूर्या टीम आपके लिए लेकर आई है। यहाँ पर सूर्या कंपनी का नाम है। अगर हम उसके आगे टीम लिख दें तो लोगों को लगता है कि बहुत समझदार लोग एक साथ मिलकर उनके लिए काम कर रहे हैं, लेकिन वो इसे कुछ इस तरह से लिख दें, सूर्या कंपनी आपके लिए लेकर आई है, तो लोग उसे कुछ अलग तरह से देखते हैं। उन्हें लगता है कि कंपनी उन्हें अपना सामान बेचना चाहती है। ठीक इसी तरह से अगर हम रिवाजों को किसी चीज़ से जोड़ दें तो लोग उसे ज़्यादा अहमियत देने लगते हैं। आदिवासियों में ये एक पुरानी परंपरा है। अगर वहाँ के लड़कों को झुंड का एक हिस्सा बनना है तो उन्हें बहुत सी मुश्किल परीक्षाएँ पास करनी होगी। ये इतना मुश्किल होता है कि इसमें उन लड़कों की मौत भी हो जाती है। उनके झुंड के लोग उन्हें टॉर्चर करते हैं, लेकिन इस तरह के रिवाजों से होकर गुजरने के बाद वो लड़का झुंड का जिम्मेदार सदस्य बन जाता है और अपने लोगों की सेवा पूरे मन से करता है। इस तरह के रिवाज जब हम किसी भी दूसरे सामान के साथ जोड़ देते हैं तो लोग उसे ज़्यादा अहमियत देने लगते हैं।
पांचवा सबक, कुछ खास तरीकों का इस्तेमाल करके आप पैसे से संबंधित अपनी आदतों को सुधार सकते हैं। हमने देखा किस किस तरह से हमारी मानसिकता का इस्तेमाल कंपनियाँ करती हैं ताकि हम ज़्यादा पैसा खर्च कर सकें। इससे बचने के लिए बजट बनाना बहुत ज़रूरी है, लेकिन वो तब तक काम नहीं करेगा जब तक आपको खुद को काबू करना नहीं आता। खुद को काबू करने के लिए अपने भविष्य से बात करने की कोशिश कीजिए। ये सोचिए कि 20 साल बाद आप भविष्य में वापस इस समय में आकर खुद से बात कर रहे हैं और खुद से कह रहे हैं कि किस तरह से आपके आज के इस फैसले ने उसे कामयाब बनाया है। इस तरह से आप अपनी गलत आदतों को काबू कर सकेंगे। इसके अलावा आप खुद के रिटायर होने के लिए खुद को एक डेट भी दे सकते हैं। ये मत कहिए कि आप 10 साल के बाद रिटायर होना चाहेंगे, बल्कि ये कहिए कि आप जुलाई 2029 तक रिटायर होना चाहेंगे। इस तरह की डेडलाइन रखने से आप खुद पर काबू पा सकेंगे। खुद पर काबू पाने का तीसरा तरीका है यूलाइसिस कॉन्ट्रैक्ट बनाने का। इसमें आप खुद को कुछ इस तरह के हालात में डाल देते हैं जहाँ पर आप गलत काम कर ही ना पाएं। एग्जाम्पल के लिए, अगर आपको अपना क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करने की आदत है तो आप सिर्फ डेबिट कार्ड इस्तेमाल कीजिए। आप अपने क्रेडिट कार्ड को काट दीजिए। इस तरह से वो ना तो रहेगा और ना ही आप उसे इस्तेमाल कर पाएंगे। इसके अलावा आप अपनी सेविंग को ऑटोमेटिक कर सकते हैं। इसके लिए आप अपना एक ऐसा अकाउंट बना सकते हैं जहां पर से आपकी सैलरी का एक हिस्सा अपने आप कटकर चला जाएगा। आप अपने एम्प्लॉयर से बात कर सकते हैं कि वो आपकी सैलरी का एक हिस्सा दूसरे अकाउंट में डाल दें। 2010 की एक स्टडी में ये पाया गया कि जो लोग इस तरह से सेविंग करते हैं वे इक्यासी परसेंट से ज़्यादा सेविंग करते हैं। अब आप ये जान गए हैं कि आप हर रोज़ की ज़िंदगी में किस तरह से गलत फैसले ले रहे थे और किस तरह से आप खुद को वैसा करने से रोक रहे थे। अब वक्त आ गया है कि आप कुछ बेहतर फैसले लें। कुल मिलाकर ज़्यादातर हालात में हम सोच समझकर फैसला नहीं करते, बल्कि शॉर्टकट का इस्तेमाल करके फैसला लेते हैं। हमारी इस मानसिकता का इस्तेमाल कंपनियां करती हैं ताकि हम ज़्यादा पैसे खर्च कर सकें। शब्द और रिवाज हमें एक ही चीज़ को अलग-अलग नज़र से देखने पर मजबूर कर देते हैं, लेकिन खुद पर काबू पाकर एक बजट बनाकर आप इन आदतों को सुधार सकते हैं। क्या करें? अपने भारी बजट को आसान बजट में बदलिए। अगर आपका बजट बहुत बड़ा और उलझा हुआ है तो आपको इससे बहुत परेशानी होगी और आप अंत में बजट बनाना छोड़ देंगे। <laughs> आप अपने बजट को आसान बनाइए। ये तय कीजिए कि आप एक महीने में बेकार की चीज़ों पर कितना पैसा खर्च कर सकते हैं। इन पैसों को अपने प्रीपेड डेबिट कार्ड के ऊपर डाल दीजिए ताकि आप एक महीने के लिए इससे छुटकारा पा सकें।